Hello everyone, welcome back to our channel. वैसे आज मेरे हाथ में है स्टील बर्ड का SA2 का aeronautics helmet and you guys must be wondering कि ये ही हेलमेट क्यों, कोई और हेलमेट क्यों नहीं। तो आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज हम इसी हेलमेट के बारे में बात करने वाले हैं, तो बिना लेट के शुरू करते हैं आज का वीडियो। एंड I hope आप सब बहुत ही बढ़िया होंगे। वेल, तो इस हेलमेट में बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं जिसके वजह से मैंने ये हेलमेट चूज़ किया, जिसका पहला फीचर आता है कि obviously this helmet fits me well, क्योंकि मेरा सर थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा है एंड ये हेलमेट एक्सेल का होने के बावजूद भी मुझे थोड़ा सा फिटिंग आया। बाकी हेलमेट्स एक्सेल का साइज़ का होते हुए भी मुझे फिटिंग नहीं आ रहा था, बहुत ही टाइट हो रहा था। लाइक अगर उसको पहन के मैं 10 मिनट भी राइड करूँ तो मेरा सर दर्द करने लगता। तो इसीलिए मैंने ये हेलमेट लिया क्योंकि ये मुझे पूरा फिट आ रहा था। और इसके क्या क्या फीचर है वो आप लोगों को स्क्रीन चेंज करके बताता हूँ। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले और इस हेलमेट के बारे में ज़्यादा बताने से पहले मैं बोलना चाहूँगा कि this is not a sponsored video, ये खुद ही ख़रीदा हुआ है और ये बिल्कुल भी स्पॉन्सर्ड नहीं है। क्योंकि ये स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, आप लोगों को जो भी रिव्यूज़ मिलेगा, जो भी इसके बारे में मिलेगा, मतलब बताऊंगा, सब कुछ जेन्युइन ही होगा। इसके साथ में आपको दो वाइजर मिलेगा, एक आपका टिंटेड आता है और दूसरा आपको क्लियर वाइजर मिलता है जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है। ये रहा क्लियर वाइजर और इसका जो वाइजर है वो स्क्रैच रेजिस्टेंट वाइजर है, पॉलीकार्बोनेट सिलिकॉन हार्ड कोटेड है। यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे भी लिखा हुआ है। और ये steelbird SA2 का aeronautics का है। वैसे इसके ऊपर मैं स्टिकर लगाए हुए हैं, मुझे लगता है कुछ और होगा। चलिए स्टिकर निकाल के देखते हैं। तो इसका स्टिकर मैंने निकाल दिया। ये देख लो गाइस, Scam हो गया अपने साथ। SA1 और SA2, यहाँ पे ये स्टिकर लगा हुआ था, इसको मैंने निकाल दिया। तो SA1 और SA2 दोनों का सेम ही वाइजर आता है और शायद से सेम हेलमेट को ही इन्होंने रीडिजाइन या रीस्ट्रक्चर्ड किया हुआ है। तो ये था इसके बारे में, इसके वाइजर के बारे में। <clears throat> आपको दो वाइजर मिलता है, एक क्लियर वाइजर और एक टिंटेड वाइजर। तो क्लियर वाइजर को साइड में रखते हैं और हमको पता चल गया कि SA1 और SA2 का सेम ही वाइजर है। यहाँ पे भी अगर आप लोग देखोगे तो ये लिखा हुआ है S B S thirty two S A two helmet, SA2 का वाइजर लिखा हुआ है, मेड इन इंडिया है of course, but SA2 लिखने का कोई फ़ायदा नहीं था। इसके अंदर क्रोम वाइजर था एक्चुअली और क्रोम गोल्ड जो था, और मैंने ये क्रोम गोल्ड हेलमेट में फिट करा दिया और इसका जो क्लियर वाइजर था वो मैंने रख लिया। तो क्लियर वाइजर को साइड में रखते हैं, आते हैं इस हेलमेट की ओर। तो इस हेलमेट में आपको सामने की तरफ दिखेगा scratch resistant visor, polycarbonate silicone hard coated का, air ventilated system SA2।
पिछले वाले जो वाइजर था उसमें SA1 का लिखा हुआ था और जो कि कंपनी फिटेड था, वो पहले से फिटेड था, ये बाद में आता था, मैंने इसको फिटेड करवाया है। तो पहले सामने की तरफ देखते हैं क्या क्या मिलता है। तो यहाँ पे आपको चिन के पास एयर वेंटिलेशन के लिए एक एयर इनलेट मिलता है, जिससे आपको कूलिंग का फीचर रहेगा और कूलिंग ज़्यादा अच्छा रहेगा हेलमेट में। उसके बाद यहाँ पे भी एक एयर वेंटिलेशन के लिए है और ऊपर की तरफ भी एक है, तीन एयर वेंट्स है। और एयर निकलने के लिए पीछे के साइड में है यहाँ पे, और इधर इधर तो नहीं है, ये बस डिज़ाइन के लिए दिया हुआ है, बस यहाँ से एयर वेंट निकलने के लिए है और ये ऊपर की तरफ है। यहाँ दोनों साइड में भी एयर वेंट्स के लिए जगह है एयर निकलने के लिए। और इसका डिज़ाइन कुछ इस तरह का है। तो इसका जो ये वाइज़र है, इसको लॉक करने के लिए एक स्विच आता है, जो कि यहाँ पे आप ऐसा कर देंगे तो ये नहीं निकलेगा। इसको ओपन करने के लिए आपको स्विच डाउन करना पड़ेगा और इसको नीचे करने के बाद आप इसको यहाँ से उठा के निकाल सकते हो कम्प्लीटली। अब बात करते हैं इसके बॉटम पार्ट के बारे में। यहाँ पे आपको चिन कर्टन मिल जाता है और यहाँ पे आपको एक क्विक स्ट्रैप मिल जाता है, जो कि इस तरह से आप पुल करोगे तो ये लॉक हो जाएगा। एंड इसको ओपन करने के लिए बस इसको पुल करना है और ये निकल जाएगा। और इस, इसके अंदर जो पैडिंग दिया हुआ है वो काफ़ी अच्छा पैडिंग है एंड इसको आप रिमूव भी कर सकते हो, ये रिमूवेबल है। रिमूव करने के लिए यहाँ पे आपको लॉक दिया रहेगा, आपको बस यहाँ पे निकालना है, एक दो और ये तीन, इस साइड का निकल जाएगा। काफ़ी इजी है, आप इसको निकाल के वॉश भी कर सकते हो। तो इस साइड को भी वैसे ही आप लोग निकाल सकते हो जैसे दूसरे साइड को निकाला था। एंड ये भी कुछ इजीली रिमूव हो जाता है। तो ये भी निकल गया सेकंड पार्ट। और पीछे का पार्ट भी आप इसको आराम से इजीली इसको निकाल सकते हो। तो इसके अंदर का जो पार्ट है इसको भी आप इजीली निकाल सकते हो एंड ये भी निकल गया। तो इसके अंदर में बस ये फोम रह गया, ये फोम इसके अंदर रहता है। एंड यहाँ पे लाइन वगैरह, यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन है, एक स्टिकर है। तो इसका पैडिंग मैंने दोबारा से लगा दिया एंड पैडिंग तो निकाल के आपको दिखाई दिया था, इसको दोबारा से लगा दिया। ये एक अच्छी बात है कि आप इसको वॉश भी कर सकते हो निकाल के। और ये हेलमेट ऐसा है। तो ये था इस हेलमेट का एक डिटेल रिव्यू। तो हेलमेट में तो आपको सब कुछ दिखा दिया एंड अगर आप मुझे मेरा रिव्यू, मेरा व्यू, पॉइंट ऑफ व्यू अगर आप लेना चाहेंगे तो मैं बोलूँगा कि ये हेलमेट आप लोग मत लेना, कोई दूसरा अच्छा सा हेलमेट लेना, बट ये मत लेना, क्योंकि ये जो स्टील बर्ड का हेलमेट है ये एक्चुअली में कस्टमर को उल्लू बना रहा है। ये एक तरफ तो देता है कि ये देखिए, SA2 का हेलमेट है और दूसरी तरफ जो इसका ओरिजिनल वाइजर इसमें लगा हुआ था SA1 का है, और इसका जो वन है उस वन के ऊपर इन्होंने टू का स्टिकर लगा दिया था, जो कि मैंने आप लोग को वीडियो में भी दिखाया था। तो मेरी मानो तो ये मत लेना, आप लोग कोई अच्छा सा दूसरा हेलमेट ले लेना, बट ये मत लेना। बस मेरा पॉइंट ऑफ व्यू था, क्योंकि आप SA1 का हेलमेट लोगे तो आपको कम प्राइस पड़ेगा, बट SA2 अगर लोगे तो आपको थोड़ा ज़्यादा प्राइस पड़ेगा। तो इससे अच्छा है कि आप कोई दूसरा हेलमेट लो और अच्छा हेलमेट लो। मैंने ये हेलमेट इसलिए लिया क्योंकि मेरे सर पे ये कंफर्टेबली फिट हो रहा था एंड बाकी और दूसरा ब्रांड का भी था, जैसे वेगा का ले लो या फिर एमटी का हेलमेट ले लो या फिर कोई एक्जॉर का ले लो या फिर कोई भी हेलमेट, उसका जो लार्ज साइज़ था, सबसे बड़ा वाला साइज़, वो मैंने सर पे डाला तो वो मुझे फिट नहीं आ रहा था। बस ये एक ही हेलमेट था जो मुझे फिट आया एंड अच्छे से फिट आया, इसलिए मैंने ये हेलमेट लिया। ये आईएसआई स्टैंडर्ड का है और आपको दूसरा हेलमेट सब डीओटी सर्टिफाइड भी मिल जाएगा। तो इस वीडियो को यहाँ पे क्लोज करता हूँ। आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा एंड इस हेलमेट के बारे में आप लोग को स्टील बर्ड के बारे में कुछ जेन्युइन बातें भी पता चली होगी। और वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर से कर देना एंड चैनल पे नए आए होगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलता हूँ आप लोगों को इसके नेक्स्ट वीडियो में। टिल then जय हिंद, Jay Jagannath.